Hello student, welcome to our YouTube channel. तो आज हम बात करेंगे Bipin Tripathi Kumaun institute of technology Dwarahat cut off 2023-2024 all category all branch Uttarakhand BTech government college admission cut off first round and after first round. First round और फर्स्ट राउंड के बाद जो सेकंड राउंड या फिर स्पॉट राउंड होता है उनकी बात करेंगे हम। और आज हम बात करने वाले हैं ईसी ब्रांच की। अगर आपको ईसीई ब्रांच लेनी है BTKIT COLLEGE DWARAHAT में तो हम बात करेंगे जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी, एससी कैटेगरी और एसटी कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं आपकी कितनी कट ऑफ जाती है BTKIT COLLEGE में अगर आपको एडमिशन लेना है। तो बात करते हैं सबसे पहले जनरल कैटेगरी की। तो जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट है, अगर आपकी सब कैटेगरी आर्म फोर्स में आती है और Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं तो ई ब्रांच लेनी है और जन जेंडर मेल है और आपकी जो कट ऑफ जाती है वो जाती है two lakh forty two thousand one hundred sixty seven. तो अगर आपकी इतनी रैंक है तब आपकी BTKIT COLLEGE में फर्स्ट राउंड में आपकी सीट कंफर्म है। और अब बात करेंगे हम जनरल कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है और रीजन आउटसाइड Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं और ब्रांच अगर आपको इसी लेनी है, जेंडर जो मेल है आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है one lakh sixty two thousand four hundred seventeen. तो इतनी अगर आपकी रैंक है तो या तो फर्स्ट राउंड में आपको सीट अलॉट होगी या फिर सेकंड राउंड में सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT COLLEGE DWARAHAT में। अब बात करते हैं हम जनरल कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है और रीजन Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं। और इसी अगर ब्रांच लेनी है आपको और मेल है, आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है one lakh forty three thousand three hundred twenty one. ये फर्स्ट राउंड है। अगर आपको फर्स्ट राउंड में अगर इसी में आपको सीट अलॉट करवानी है तो अगर आप कितनी रैंक है तो आपकी फर्स्ट राउंड में ही सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT COLLEGE DWARAHAT में। और अगर आपकी इससे ज़्यादा रैंक है two lakh, three lakh, four lakh, five lakh, six lakh के आसपास में, तब आपको सेकंड राउंड या फिर स्पॉट राउंड का वेट करना पड़ेगा। जनरल कैटेगरी के जो स्टूडेंट है उनकी मैं बात कर रहा हूँ। अगर आपकी है अगर सिक्स लाख सिक्स लाख के आसपास है और फाइव लाख फोर लाख है तो आपको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। आपको जो ब्रांच BTKIT COLLEGE में मिल जाएगी। फर्स्ट राउंड में अगर सीट अलॉट नहीं होती है तो सेकंड राउंड में या फिर स्पॉट राउंड में सीट आपको अलॉट हो जाएगी। तो आप सेकंड राउंड या फिर स्पॉट ट्राई ज़रूर करना, आपको BTKIT COLLEGE में सीट अलॉट हो जाएगी। अब बात करेंगे हम जनरल कैटेगरी में जिनकी फीमेल कैटेगरी की बात करेंगे हम जनरल कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करती है। ईसीई अगर आपको ब्रांच लेनी है, जेंडर अगर फीमेल है, फीमेल कैटेगरी की जो स्टूडेंट है, फीमेल आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है two lakh twenty two thousand eight hundred fifty seven. इतनी अगर आपकी रैंक है तो BTKIT COLLEGE में आपका एडमिशन और सीट आपकी जो है वो कंफर्म हो जाएगी फर्स्ट राउंड में या फिर सेकंड राउंड में। तो जनरल कैटेगरी कैटेगरी जिनकी टी एफ डब्ल्यू में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, इसी अगर ब्रांच लेनी है, मेल है, तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है one lakh thirty seven thousand nine hundred sixty eight. तो इतनी अगर आपकी रैंक है तो आपको टी एफ डब्ल्यू की सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT COLLEGE DWARAHAT में इसी ब्रांच में। और ओबीसी कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं उनकी बात करते हैं, जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, ई सी ई अगर ब्रांच लेनी है आपको और जेंडर मेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है two lakh five thousand twenty three. तो आपकी इतना होना चाहिए, इतनी रैंक होनी चाहिए अगर आपको ब्रांच लेनी है BTKIT COLLEGE DWARAHAT में। तो अगर आपकी इतनी रैंक है तो आपकी सीट कंफर्म हो जाएगी फर्स्ट राउंड में या फिर सेकंड राउंड में BTKIT COLLEGE DWARAHAT में। और फीमेल कैटेगरी में भी थ्री लाख या फोर लाख के आसपास में अगर आपकी रैंक है तब भी आपको सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT COLLEGE DWARAHAT में। ये मैं बात कर रहा हूँ फर्स्ट राउंड की, अगर आपको इससे ज़्यादा रैंक है, थ्री लाख फोर लाख है, फाइव लाख है, ये मैं ऑल कैटेगरी के लिए बता रहा हूँ। सिक्स लाख सेवन लाख तक, सिक्स लाख तक भी अगर आपकी रैंक है तब भी आपको सीट अलॉट हो जाएगी BTKIT COLLEGE DWARAHAT में, ईसी ब्रांच या फिर इलेक्ट्रिकल ब्रांच में। सब सारी कैटेगरी की मैं बता रहा हूँ, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। तो आप ये रैंक देख सकते हो, ये आपकी फर्स्ट राउंड में, अगर इतनी आपकी फर्स्ट राउंड में तो आपको आपकी जो सीट है वो कंफर्म है BTKIT COLLEGE DWARAHAT में सीट अलॉट हो जाएगी फर्स्ट राउंड में ही। तो अब हम बात करेंगे हम एससी कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं, एससी कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है और Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, इसी अगर आपको ब्रांच लेनी है, जेंडर जो आपका मेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है six lakh ten thousand four hundred sixty five. तो अगर इतनी आपकी रैंक है तो आपको BTKIT COLLEGE DWARAHAT में इसी ब्रांच अलॉट हो जाएगी। अब एसटी कैटेगरी के जो स्टूडेंट हैं जिनकी सब कैटेगरी जनरल में आती है, Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, इसी अगर ब्रांच लेनी है, जेंडर अगर आपकी फीमेल है तो आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है फाइव लाख ट्वेंटी नाइन। अगर आपकी इतनी रैंक है तो आपको इसी ब्रांच जो है BTKIT COLLEGE DWARAHAT में अलॉट हो जाएगी। और एसटी कैटेगरी में जिनकी सब कैटेगरी जनरल में है और Uttarakhand रीजन से बिलोंग करते हैं, इसी अगर ब्रांच लेनी है और मेल है, आपकी जो रैंक जाती है वो जाती है four lakh fifty two thousand one hundred ninety two. इतनी आपकी अगर रैंक है तो आपको BTKIT COLLEGE DWARAHAT में सीट अलॉट हो जाएगी। तो ये देख सकते हो, ये सारी रैंक बता दी मैंने आपको ऑल कैटेगरी में, general category, OBC category, SC category, ST category और मेल फीमेल दोनों का बताया है। अगर आपका, अगर आपको BTKIT COLLEGE में एडमिशन लेना है तो ये है हमारी इलेक्ट्रिकल और ईसी ब्रांच की, मैंने इलेक्ट्रिकल ब्रांच की आपको मैंने वीडियो डाल दी है और इसी ब्रांच की है। और इसके बाद आपको जो वीडियो मिलेगी वो मिलेगी सिविल ब्रांच की। तो आपको अगर सिविल ब्रांच लेनी है BTKIT DWARAHAT में तो आपकी कितनी रैंक होनी चाहिए वो भी इसके बाद आपको वीडियो मिल जाएगी। और फिलहाल तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
अब मैं आपको दिखाता हूँ प्रीवियस ईयर की कट ऑफ कितनी गई थी। तो ये आप देख सकते हो, ये प्रीवियस ईयर की कट ऑफ है जो प्रीवियस ईयर गई थी। तो इसका भी चाहो तो आप स्क्रीनशॉट ले सकते हो और कंपेयर कर लेना कि आपको फर्स्ट राउंड या फिर सेकंड राउंड या फिर स्पॉट राउंड में मिल सकती है इसी branch BTKIT COLLEGE DWARAHAT में। और ये है हमारी इस ईयर की कट ऑफ जो जा सकती है और मैंने अपने एक्सपीरियंस से बताया है, तो आप हो सकता है आपको फर्स्ट राउंड में ना मिले तो सेकंड राउंड में मिल जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो अगर इन्फॉर्मेटिव लगे तो प्लीज़ अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें, कमेंट में ज़रूर लिखना, कमेंट का रिप्लाई मैं ज़रूर करूँगा। और अगर आपने मेरे को इंस्टाग्राम और फेसबुक पे फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कर लेना, उस पर भी आपको अगर बाई चांस में अगर आपको यूट्यूब पे रिप्लाई ना दे सका तो इंस्टाग्राम या फेसबुक पे आपको रिप्लाई कर दूंगा। और लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में है, तो वो भी आप चेकआउट कर लेना, तो वहाँ से आप फॉलो कर सकते हो। Thank you so much student, आपने वीडियो को पूरा एंड तक देखा। आई होप मैं आपको अच्छे से समझा सका। मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, और अगली वीडियो में हम बात करेंगे सिविल ब्रांच की।